लोग तांत्रिक रूप से चुनी गई सरकारों को शामिल किये बिना, आप समधान नहीं ढून पाएंगे। हम खुद करने की इच्छा नहीं रखते और हम चाहते हैं कि सरकार इसका बस एक जादुवी छड़ी से समधान करते, नहीं। सद्गुरू, फिलहाल पर्यावरन का एक मुद्दा ध्यान आकर्शित कर रहा है, चाहे उसकी वज़ा अच्छी हो या बुरी। सयुक्त राश्टर का ये पूरा मुद्दा जो एक सोला साल की लड़की के बारे में है, जिसने अपनी बात रखने की कोशिश की थी, इस मामले के दो पक्ष हैं और हर कोई अपना पक्ष रखना चाहता है, क्या आप इस पर कुछ कहना चाहेंगे। देखे, मैं किसी की बात को स्वीकार या अस्वीकार करने की कोशिश नहीं कर रहा, पर मैं निजी तोर पर लोगों पर दोश डालने में विश्वास नहीं रखता, क्यूंकि इस से समाधान नहीं निकलेगा, ये मैंने बहुत पहले सीखा था, जब मैं सोला साल का था, तब म अन्याय पर मैं हर चीज पर क्रोधित था, लेकिन फिर मैंने एक मुकाम पर आकर ये समझा, कि आप दुनिया में कहीं ज्यादा नतीजे पैदा कर सकते हैं, अगर आप में स्वीकरती और सरहाना की भावना हूँ, बजाए इसके कि आप बस भयंकर बुराई करते रहें, ये म मैं बहुत पहले समझ चुका हूँ और मेरी समझ नहीं बदलेगी, क्यूंकि मैं ये देख चुका हूँ, मैं आपने भीतर ये देख चुका हूँ, कि इससे मुझे और मेरे आसपास हर किसी को क्या नुकसान पहुंचा हर समय किसी चीज को लेकर क्रोधित होने से, तो मुझे मुझे लगता है 16 साल के एक बच्चे की चिंता की हम वाकई सरहना करते हैं। मुझे विश्वास है कि लाखों बच्चे और बड़े भी चिंते थें। वो बोल रही हैं, वो बयान दे रही हैं, ये ठीक है। लेकिन जो भी उसका पालन पोशन कर रहे हैं, उन्हें उसे क्रोध की दिशा में नहीं ले जाना चाहिए। पर ये बहुत जरूरी है कि हम साथ मिलकर एक समाधान खोजें। क्यूंकि अगर हम समाधान चाहते हैं, तो लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकारों को शामिल किये बिना, आप समाधान नहीं ढून पाएंगे। आप खुद को कुरोध में जला सकते हैं, कोई समाधान नहीं निकलेगा। और इन विश्वस्थर के मंचों का काम भी यही है, लेकिन कहा जाता है कि बातें बहुत जादा होती है और जमीनी काम बहुत कम। देखिए, ये सच है, बातें ज्यादा होती हैं और काम-काम, क्या आपने यही तरीका नहीं चुना हैं? देखिए, आप मीडिया में हैं, आप बोलना चाहते हैं, अगर हम आपको बात न करने दें, चाहे आपको अच्छा भोजन मिले पर बोलने न दिया जाए, तो आप कहेंगे कि बोलने की आजादी नहीं है और बड़ा हंगामा करेंगे, तो स्वभाविक रूप से बातें ज् आदम हैं, क्या हर देश वो कर रहा है जो उसे करना चाहिए, शायद नहीं, वो नहीं कर रहे, ये मैं जानता हूँ, लेकिन जो लोग उन देशों में रहते हैं, क्या वो कुछ चीजें त्यागने को तयार हैं, क्या ये सिर्फ राजनिताओं का काम है, मुझे ऐसा नहीं कि सभी को पैदल चलना चाहिए, मैं कह रहा हूँ कि हमारे हिसाब से सरकार को जो भी काम करने चाहिए, उनके नतीजे स्वीकार करने की इच्छा हमारे अंदर होनी चाहिए, किसी रूप में, हमारे अंदर ये इच्छा नहीं है, और हम चाहते हैं कि सरकार बस एक जादूई छड़ी से समाधान करते, नहीं, इसलिए मैंने किसानों को शामिल किया, मैंने सरकारों को शामिल किया और अब मैं नागरिक समाज को शामिल करने की कोशिश कर रहा है। स्टॉक होम में वाटर वीक में थे, उन्होंने इस स्पष्ट रूप से बताया कि वो क्या कर रहे हैं, तो वो काम कर रहे हैं, पर किया आपको लगता है कि आबादी का जो दबाव इसस जमीन पर और इस सरकार पर है, वो छोटा दबाव है, हम जिस हिसाब से बढ़ हैं, तो फ प्रकरति एसे बहुत बेरहमी से आपके साथ करेगी, आप ऐसा होने का इंतजार कर रहे हैं। झाल झाल